नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, अभी मैंने थोड़ी देर पहले ये वीडियो को अपलोड किया था कि हम चालीस छप्पन मॉड्यूल से ये 1.2 वोल्ट की battery को कैसे चार्ज करें। तो वहाँ पर उस वीडियो में कुछ मिस्टेक था तो मैंने उस वीडियो को जो है डिलीट कर दिया है और ये वीडियो मैं दोबारा शूट कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए मैं नहीं चाहता कि हमारे कोई भी सब्सक्राइबर भाई पर कोई भी जो जानकारी हो वो गलत हो, तो इसलिए मैंने उस वीडियो को डिलीट कर दिया और दोबारा मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, हमारे पास जो ये चालीस छप्पन मॉड्यूल होते हैं, तो यहाँ पर जो है इन मॉड्यूल से हमारी जो battery है वो 3.7 वोल्ट की battery चार्ज होती है। लेकिन यहाँ पर बहुत से भाइयों को ये प्रॉब्लम होती है कि सर जो ये हमारी 1.2 वोल्ट की जो battery आती है इस टाइप में, जो हमारी टिपर ट्रिपल ए की होती है और डबल ए की battery होती है, और कुछ अदर battery भी होती हैं जो 1.2 वोल्ट के अंदर होती है। तो यहाँ यहाँ पर इन battery को हम कैसे चार्ज करेंगे, क्योंकि ये भी देखिए एक lithium battery ही है, लेकिन इसको चार्जिंग के लिए चाहिए 1.2 वोल्ट। अब यहाँ पर क्या होगा कि हमारे पास जो ये मॉड्यूल है तो इसके अंदर हमें क्या चीज़ चेंज करना होगा जो हमारे ये 1.2 वोल्ट की जो battery है वो चार्ज होने लग जाए। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा मॉड्यूल है इसमें लिखा होता है आर थ्री, तो आर थ्री पे जो Resistance इस समय जब आप नया मॉड्यूल लेके आते हो तो यहाँ पर जो Resistance लगा हुआ रहता है वो Resistance हमारा रहता है वन पॉइंट टू के का, यानी कि वन के के आसपास का एक Resistance होता है इसमें। और यहाँ पर हमें इस Resistance को चेंज करना होता है। तो यहाँ पर भी देखिए आर थ्री लिखा हुआ है, ये आर थ्री का जो Resistance है इसको चेंज करना है, और यहाँ पर भी आर थ्री लिखा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने एक मॉड्यूल के अंदर आर थ्री का जो Resistance है उसको चेंज कर दिया है, और यहाँ पर जो Resistance है वो हमारा Resistance लगा हुआ है फोर के सेवन, यानी कि फोर पॉइंट सेवन के का Resistance लगा हुआ है। और अगर आपको ये Resistance नहीं मिलता है तो यहाँ पर आप फाइव के सिक्स का भी Resistance लगा सकते हैं। और यहाँ से क्या होगा कि जब हम अब मान के चलिए कि इसके अंदर अभी हमने कोई भी चेंजिंग नहीं किया है, तो ये जो अब हम battery को चार्ज करेंगे तो यहाँ पर वन एम्पियर के आसपास जो आउटपुट मिलता है। और अगर आपका battery थोड़ा चार्ज है तो ये हमें आधे एम्पियर के आसपास करंट देता है जो battery को चार्जिंग के लिए होता है। लेकिन जब हम इस Resistance को चेंज कर देते हैं तो यहाँ पर जो battery चार्जिंग का जो करंट होता है वो हमारा हो जाता है ढाई सौ मिली एम्पियर, यानी कि आधे एम्पियर से भी कम। तो यहाँ पर उससे क्या होगा कि जब हम 1.2 वोल्ट का battery को चार्ज करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों कि हमारा जो battery है ज़्यादा हीटिंग भी नहीं होगा और हमारा battery जो है वो ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं आपको इस मॉड्यूल से battery को चार्ज करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए जब हमने यहाँ पर फोर के सेवन का Resistance लगा दिया है तो यहाँ पर अब मैं battery को जब मैं कनेक्ट करूँगा तो यहाँ पर भी उसी तरीके से ही काम करेगा जैसे ये पहले काम करता था, यानी कि जैसे ही battery कनेक्ट होगा और battery कनेक्ट होने पे जो रेड एलईडी है वो ग्लो हो जाएगी। देखिए battery कनेक्ट हुआ, रेड एलईडी ग्लो हो गया, हमारी battery जो चार्जिंग चालू हो गई।
यहाँ पर मैं इस battery को भी चार्ज करके दिखाता हूँ। ये देखिए, इस battery को मैंने माइनस पॉइंट लगाया और ये प्लस लगाया। देखिए battery charging हो गई। अब यहाँ पर क्या है चीज़, जब इसमें Resistance हम फोर के सेवन का लगा देंगे, जब हम यहाँ पर बड़ी battery को चार्ज करेंगे, अब यहाँ पर क्या होगा कि बड़ी battery चार्ज तो होगी, लेकिन ये battery बहुत ही ज़्यादा स्लो चार्ज होगी, यानी कि आठ से नौ घंटे या दस घंटे भी आपको लगाना पड़ सकता है। तो कभी भी आप अगर 3.7 वोल्ट की battery को चार्ज करते हैं तो यहाँ पर आप Module के अंदर कुछ भी चेंजिंग ना करें और ऐसे ही चार्ज करें। और अगर आप 1.2 वोल्ट का battery को चार्ज कर रहे हैं तो यहाँ पर आप फोर के सेवन या फाइव के सिक्स का Resistance लगाएं और फिर जाके आप battery चार्ज करें, आपका battery एकदम बढ़िया वर्क करेगा और उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों मेरा ये जानकारी आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।